सोमवती अमवस्या पर दुरलप सैयोग, दान, पूजा, उपाई के लिए इससे बहतर दिन और कोई नहीं हिंदो धर्म में अमवस्या तिती का विशेश महत्वत बताया गया है सोमवार के दिन अगर अमवस्या तिथी का सयोग हो जाए तो इसे सोमवती अमवस्या कहा जाता है कहते हैं कि सोमवती अमवस्या पर किया गया दान, पूजा और उपाई आधी का स्ट्रेश टुफल मिलता है साल में दो से तीन बार सोमवती अमवस्या का सयोग बनता है साल दोजार चौबिस में सोमवती अमवस्या का पहला सयोग अप्रेल में बन रहा है पंचान के नुसार चैतर मास की अमवस्या तिथी आठ अप्रेल सोमवार की सुबा तीन बच कर 21 मिनट से शुरू होगी जो देरात 11 बच कर 50 मिनट तक रहेगी चुक्की अमवस्या तिथी का सूरे अठ अप्रेल को होगा इसलिए इसे दिन सोमवती अमवस्या का पर्व मनाया जाएगा सोमवती अमवस्या से संबदित स्नान दान उपाय आदी सभी इसे दिन किये जाएंगे इस दिन गद मातंग और इंदर नाम के तीन शुब योग भी रहेंगे इस बार सोमवती अमवस्या पर सूरे ग्रहन का आभी संयोग बन रहा है लेकिन ये ग्रहन भारत में दिखाई नहीं देगा इसलिए यहां इसका कोई भी महत्व जैसे सूतक आदी माने नहीं होगा कई दशकों में एक बार सोमवती अमवस्या पर सूरे ग्रहन का दुरलब संयोग बनता है हिंदू पंचान के नुसार आठ अपरेल सोमवार हिंदू वर्ष दोहजार असी का अंतिम दिन रहेगा इसके अगले दिन यानि 9 अपरेल मंगलवार से विक्रम समवत 2021 शुरू हो आधी के लिए बहुती स्रेश्ट बन गया है